Homemade orange jam बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और इसे आप इंस्टेंटली घर पे बना सकते हो without any preservatives, without any food colour. तो चलिए देखते हैं इसे मैंने कैसे बनाया है। Hey everyone, this is Sneha and welcome to SnehaGuptaRecipes and Vlog channel. आज हम बनाएंगे orange marmalade यानी कि orange jam, जिसे बनाना बहुत ही आसान है और इसे आप इंजॉय कर सकते हो अपने ब्रेड के साथ, टोस्ट के साथ। और यकीन मानिए, और ये महीनों तक चलता है और खाने में ये गजब का टेस्ट देता है। बिल्कुल थोड़ा सा ही आपको क्वांटिटी चाहिए और ढेर सारे आप बना के रेडी कर सकते हो। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिया है सेवन कीनोस। इसके जगह पे आप orange का भी यूज़ कर सकते हो। मैंने यहाँ पे orange का यूज़ इसलिए नहीं किया है क्योंकि Kinoo जो है वो देखने में बहुत ज़्यादा orange होता है, orange ही ज़्यादा होता है। इनफैक्ट इसका जूस भी बहुत स्वीट होता है, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे Kinoo चूज़ किया है। अगर Kinoo नहीं है आपके पास तो आप नॉर्मल जो orange हमारे मार्केट में मिलता है वो भी आप यूज़ कर सकते हो। इसे हम हाफ इस तरह से कट कर देंगे और सीट्रस प्रेस लेंगे जिससे हम जूस निकाल सकते हैं। अगर आपके पास ये वाला नहीं है तो आप मैनुअली भी orange का जूस निकाल सकते हो। और इसमें आप देख सकते हो पल्प और थोड़े से फाइबर रह गए हैं जिसे हम बाद में इस रेसिपी में यूज़ करेंगे। तो ये जो पल्प है ये देखिए मैंने इस तरह से स्पून की हेल्प से हमें निकाल लेने हैं सारे पल्प को अच्छे से, और फिर से इसका हम जूस निकालेंगे क्योंकि क्या होता है ना, इन पल्प में भी जूस थोड़े रह जाते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है हमारे ये रेसिपी के लिए। इस तरह का आप कोई कपड़ा ले सकते हो या नेट ले सकते हो जूस निकालने के लिए। तो मैं यहाँ पे नेट का यूज़ कर रही हूँ और इससे मैं बचे हुए पल्प का जूस निकाल लूँगी। तो इससे हमारा जो जूस है ना वो थोड़ा और थिक हो जाएगा और इस रेसिपी के लिए ये प्रोसेस बहुत ही ज़रूरी है। तो इससे बहुत ही क्रीमी और बहुत ही अच्छा टेक्सचर भी आता है। अब एक मैं orange लूँगी, यानी कि एक Kinoo का जो छिलका है वो मैं ले रही हूँ। इसका हमें वाइट पार्ट निकालना है। स्पून की हेल्प से आप इस तरह से इसका वाइट पार्ट हमें निकाल लेना है। जैसा आप देख रहे हो बिल्कुल ये orange नज़र आना चाहिए, इसका वाइट पार्ट बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। या फिर आप पीलर की हेल्प से इस तरह से स्क्रैच करके इसे निकाल सकते हो। बहुत ही आसानी है, आसान से ये निकल जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती है। वाइट पार्ट को हमें इसलिए निकालना है क्योंकि वाइट पार्ट अगर आपके जूस में जाएगा तो जो हमारा jam बनेगा ना वो कड़वा बन जाएगा। इसीलिए हम एक ही orange का ये छिलके को यूज़ कर रहे हैं। इसे आप स्किप भी कर सकते हो, बट मैं सजेस्ट करूँगी इसे आप ज़रूर डालें और इसे इस तरह से हमें चॉप कर लेना है और हमें इस जूस में ऐड कर देना है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है, टेक्सचर बहुत ही अच्छा आता है और हमारा जो orange marmalade बनेगा यानी कि जो jam बनेगा वो बहुत ही अच्छा लगेगा। इसे हम मेज़र कर लेते हैं। तो इस तरह से देखिए मैंने एक बाउल में इसे मेज़र कर लिया है।
जितना चूस और पल्प हमें रहेगा हमारा, उतने ही हमें इसमें चीनी डालना है। सेम क्वांटिटी रहनी चाहिए, यानी कि वन इज़ टू वन का रेशियो होना चाहिए। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और बिल्कुल हाई फ्लेम में इसे हम गैस पे रख देंगे ताकि ये अच्छे से मेल्ट हो जाए, जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो जाए और बीच बीच में इसे हमें चलाते भी रहना है। तो ये देखिए इसमें अच्छा सा बॉयल आ चुका है और हाई फ्लेम में ही मैंने इसे रखा है। जो चीनी है वो अच्छे से मेल्ट हो चुकी है और सिरप बन चुकी है। अब इसे हमें थोड़ा थिक होने देना है। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखें, मैं आपको बताऊंगी एक एक प्रोसेस की कैसे हमें orange jam हम घर पे बना सकते हैं। बच्चों को ये रेसिपी बहुत पसंद होती है, ये jam. आप प्लेट में डाल के देखना, अब प्लेट में अगर आपको और 10 मिनट तक हम रख के देखेंगे इसे, जैसे ये ठंडा होगा, अगर इस तरह से ये प्लेट में अभी भी जो लिक्विड है वो you know घूम रहा है इस तरह से, तो इसका मतलब इसे हमें और कुक करना है। फिर से हम इसे प्लेट में डालेंगे और इसे ठंडा होने के लिए फ्रिज में दस मिनट के लिए रख देंगे। आप देख सकते हो आफ्टर टेन मिनट्स हमारा जो jam है ना वो बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा है और आप देख सकते हो बिल्कुल भी मूव नहीं कर रहा है, जैसा है वैसा ही है। It means ये कम्प्लीटली अच्छे से कुक हो चुका है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके बाद इसमें एक बड़ा चम्मच नींबू का रस डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अभी आपको ये बहुत ही पतला लग रहा होगा, लेकिन जैसे ही ये ठंडा होगा हमारा बिल्कुल ये देखिए बहुत ही अच्छे से बिल्कुल jam जैसा टेक्सचर का आ चुका है, ये जम चुका है और बहुत ही बढ़िया दिख रहा है, बिल्कुल मार्केट से भी अच्छा, बिना कोई प्रिजर्वेटिव्स के, बिना कलर्स के इतना अच्छा jam आप घर पे बना सकते हो। यकीन मानिए बहुत बहुत ही अच्छा लगता है। और इसे आपको फ्रिज में स्टोर करना है, जैसे हम jam को फ्रिज में स्टोर करते हैं उसी तरह से इसे हमें फ्रिज में रखना है। स्पून जब भी यूज़ करें ड्राई स्पून यूज़ करें और इस jam का टेस्ट जो है वो धीरे धीरे और ज़्यादा इन्हांस होगा और ज़्यादा ये टेस्टी होगा। और हाँ, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि इस jam की रेसिपी को अगर आप ट्राई करते हो तो किस तरह से इसे कंज्यूम करना पसंद करोगे। और वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, फ्रेंड्स फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करिए और चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हो तो इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग रेसिपीज़ देखने के लिए आप इस चैनल को Subscribe भी कर सकते हो नीचे दिए हुए रेड बटन को क्लिक करके, और साथ में बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर दे ताकि आपको सारे नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले। चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक और बेहतरीन रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.